अंतराश्टी बजार में कच्चे तील की कीमतों में गिरावाट आई है ब्रेंड क्रूड का भाव 0.06% घटकर 82.20 डॉलर प्रती बैरल पर आ गया है वहीं WTI कच्चे तेल का दाम भी गिरावट के साथ 88.31 डॉलर प्रती बैरल पर रहे गया कच्चे तेल का भाव कम करने के लिए अमेरिका, भारत, जापान और चीन ने अपने रण निती गत भंडारों से तेल निकालने की योजना पर काम शुरू कर दिया है उपेक देशों से आगरे करने के बावजूद तेल उत्पादक देश कच्चे तेल की सप्राई बढ़ाने से इंकार कर रहे हैं भारत अपने कच्चे तेल के भंडार से लगभग 50 लाग बैरल कच्चा तेल निकाल सकता है ये कदम घरेलू बजार में पेट्रो डिजल की कीमते कम करने के लिए उठाया जा रहा है रिजर्व बंडार से कच्चा तेल निकालने के बाद घरेलू बजार में 7 दिन में सप्लाई सुचारू हो सकती है इससे महंगे तेलों के दाम घटने में मदद मिलेगी रिपोर्ट में बताया गया है कि भारत के इस कदम से दुनिया के बाकी देश भी अपना रिजर्व तेल निकाल सकते हैं इससे तेलों की सप्लाई बढ़ाई जा सकेगी सप्लाई बढ़ने से तेल के दाम गिर सकते हैं